नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों emrs स्टाफ सिलेक्शन के माध्यम से टीचिंग और नॉन टीचिंग के पदों पर वैकेंसी का Notification जारी कर दिया गया है। आप सभी लोग यहां पर देख सकते हैं, principal, PGT, accountant, JSA, lab attendant, इन सभी से संबंधित चार हज़ार बासठ पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। आप लोग यहां पर देख सकते हैं। सभी वैकेंसीज के बारे में यहाँ पर डिटेल में एक एक करके बात करेंगे। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से लास्ट तक देखिए। इसमें इन सभी के बारे में संपूर्ण जानकारी देखेंगे, जैसे कि इसके लिए योग्यता क्या है, आयु सीमा क्या है, वेतन क्या है, Exam पैटर्न क्या है, इन सभी के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्रिंसिपल के लिए यहाँ पर टोटल 303 पोस्ट है और पीजीटी के लिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दो हज़ार छियासी पोस्ट है। सभी लोग यहाँ पर ध्यान से देखिए, एक एक सब्जेक्ट आप लोग अपना देखिए, English, Hindi, math, chemistry, physics, biology, history, geography, commerce, economics, computer science, इन सभी सब्जेक्ट से संबंधित यहाँ पर वैकेंसी है जो पीजीटी के लिए है। और यहाँ पर थर्ड लैंग्वेज से संबंधित भी वैकेंसी है, मराठी, उड़िया, तेलुगु, संस्कृत, बंगाली और संथाली। इसके लिए टोटल यहाँ पर वैकेंसी है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं 180 पोस्ट है टोटल। आगे बढ़ते हैं, नॉन टीचिंग से संबंधित यहाँ पर पोस्ट है जेएसए, इसके लिए सात सौ उनसठ पोस्ट है। अकाउंटेंट के लिए तीन सौ इकसठ है, लैब अटेंडेंट के लिए तीन सौ तिहत्तर है, चौदह सौ तिरानवे पोस्ट टोटल यहाँ पर दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर दोस्तों डिटेल्स देख लेते हैं, वेतन से संबंधित जो डिटेल्स यहाँ पर दी गई हैं। प्रिंसिपल के लिए यहाँ पर अठहत्तर हज़ार आठ सौ से दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये तक वेतन है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर पीजीटी के लिए यहाँ पर सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये तक वेतन है। यहाँ पर दोस्तों पीजीटी के लिए सब्जेक्ट आप लोग देख सकते हैं, English, Hindi, physics, chemistry, mathematics, economics, biology, history, geography, commerce और थर्ड लैंग्वेज और साथ में कंप्यूटर साइंस से संबंधित पोस्ट है। अकाउंटेंट से संबंधित यहाँ पर वेतन बताया गया है पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक दिया जाएगा। जेएसए को यहाँ पर उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक वेतन दिया जाएगा। लैब अटेंडेंट को यहाँ पर अट्ठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक वेतन दिया जाएगा। मोड ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पर बताया गया है, पेन पेपर मोड पर एग्जाम होगा, ओ एम आर बेस्ड यहाँ पर एग्जाम होगा। ठीक है, आगे यहाँ पर दोस्तों प्रिंसिपल के लिए Exam पैटर्न देख लेते हैं। टोटल 150 प्रश्न इसमें पूछा जाएगा, तीन घंटे का समय दिया जाएगा। सब्जेक्ट आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जैसे कि रीजनिंग से यहाँ पर 10 प्रश्न पूछा जाएगा, जनरल साइंस यहाँ पर 20 प्रश्न पूछा जाएगा। इसी प्रकार से आप लोग यहाँ पर लैंग्वेज से संबंधित इंग्लिश में देख सकते हैं दस प्रश्न इससे, हिंदी से दस प्रश्न, इस प्रकार से बीस प्रश्न इससे पूछा जाएगा। टोटल यहाँ पर 150 प्रश्न पूछा जाएगा। टोटल सब्जेक्ट आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर पीजीटी के लिए है, पीजीटी के लिए भी दोस्तों टोटल डेढ़ सौ प्रश्न पूछा जाएगा, तीन घंटे का समय दिया जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जनरल अवेयरनेस से दस प्रश्न, रीजनिंग एबिलिटी से बीस प्रश्न, आईसीटी से दस प्रश्न, टीचिंग एप्टीट्यूड से दस प्रश्न और आपका जो सब्जेक्ट है उससे सत्तर प्रश्न, पेडागोजी से पाँच प्रश्न और एनईपी से पाँच प्रश्न, 130 प्रश्न ये हो जाएगा। और दोस्तों लैंग्वेज से यहाँ पर 20 प्रश्न पूछा जाएगा। तो ये दोस्तों Exam पैटर्न है पीजीटी के लिए। अकाउंटेंट के लिए भी यहाँ पर Exam पैटर्न दिया गया है। अकाउंटेंट के लिए ढाई घंटे का समय दिया जाएगा, 130 नंबर का होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न होंगे, टोटल 130 प्रश्न इसमें पूछा जाएगा। यहाँ पर सब्जेक्ट आप लोग देख सकते हैं दिया गया है। और इसके बाद दोस्तों जेएसए का Exam पैटर्न यहाँ पर दिया गया है। जेएसए में टोटल 130 प्रश्न पूछा जाएगा, 130 नंबर का होगा, ढाई घंटे का इसमें समय दिया जाएगा। सब्जेक्ट यहाँ पर दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं, कुल 130 प्रश्न इसमें पूछा जाएगा। और lab attendant का यहाँ पर Exam पैटर्न दिया गया है। lab attendant में दोस्तों यहाँ पर 120 प्रश्न पूछा जाएगा, 120 नंबर का होगा, ढाई घंटे का समय दिया जाएगा। सब्जेक्ट यहाँ पर दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं यहाँ पर एक एक करके देखेंगे। डिटेल्ड सिलेबस आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर E M R S dot tribal dot G O V dot in के वेबसाइट पर जाकर अपेंडिक्स फर्स्ट में जाकर देख सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं, जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं यहाँ पर हम देख लेते हैं। आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखते हुए चलिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस age limit के बारे में बताया गया है। प्रिंसिपल के लिए बताया गया है 50 वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। S C S T O B C को यहाँ पर एज में छूट भी दी जाएगी। और E M R S employee जो हैं इनके लिए अधिकतम 55 वर्ष एज निर्धारित है। देखिए दोस्तों प्रिंसिपल के लिए इसेंशियल क्वालिफिकेशन दिया गया है, मास्टर डिग्री होना चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से, साथ में बीएड डिग्री होना चाहिए और इसके लिए एक्सपीरियंस मांगा गया है। पीजीटी के लिए यहाँ पर बताया गया है 40 वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। एससी एसटी ओबीसी को एज में छूट दी जाएगी और ईएमआरएस एम्प्लॉय जो हैं उनके लिए अधिकतम 55 वर्ष एज निर्धारित है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन बताया गया है कि पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से। और यहाँ पर दोस्तों बताया गया है जिस भी सब्जेक्ट से आप अप्लाई करेंगे उसमें मास्टर डिग्री होनी चाहिए। जैसे इंग्लिश से आप अप्लाई कर रहे हैं तो इंग्लिश में मास्टर डिग्री होनी चाहिए, हिंदी में मास्टर डिग्री होनी चाहिए। जिस भी सब्जेक्ट से आप अप्लाई करना चाहते हैं, हिंदी से अप्लाई करना चाहते हैं तो हिंदी में मास्टर डिग्री, फिजिक्स से अप्लाई करना चाहते हैं तो फिजिक्स में मास्टर डिग्री होनी चाहिए। इसी प्रकार से केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, बायोलॉजी ये सब दिया गया है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर इसके साथ में दोस्तों बीएड की डिग्री होनी चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड की डिग्री होनी चाहिए पीजीटी के लिए। पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए बताया गया है कि अधिकतम 40 वर्ष एज यहाँ पर है। एससी एसटी ओबीसी को यहाँ पर छूट दी जाएगी। ईएमआरएस एम्प्लॉय को अधिकतम यहाँ पर 55 वर्ष की छूट दी गई है, 55 वर्ष तक इसमें आवेदन कर सकते हैं। पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए एमएससी कंप्यूटर साइंस या आईटीसी होना चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से, अथवा एमई आर एमटेक किसी भी यूनिवर्सिटी से होना चाहिए कंप्यूटर साइंस में। अकाउंटेंट के लिए यहाँ पर बताया गया है 30 वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। EMRS एम्प्लॉय के लिए 55 वर्ष तक एज मांगा गया है और कॉमर्स की डिग्री होनी चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से। जेएसए के लिए यहाँ पर बताया गया है 30 वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। EMRS एम्प्लॉय के लिए अधिकतम 55 वर्ष तक एज मांगा गया है।
बारहवीं पास होना चाहिए दोस्तों किसी भी बोर्ड से, साथ में टाइपिंग स्पीड मांगा गया है। इंग्लिश में दोस्तों 35 वर्ड प्रति मिनट टाइपिंग मांगा गया है, हिंदी में 30 वर्ड प्रति मिनट टाइपिंग मांगा गया है। लैब अटेंडेंट के लिए यहाँ पर बताया गया है 30 वर्ष तक एज इसमें दोस्तों मांगा गया है और EMRS एम्प्लॉय के लिए 55 वर्ष तक अधिकतम एज मांगा गया है। यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि दसवीं पास होना चाहिए, साथ में लेबोरेटरी टेक्निक में डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट होना चाहिए, अथवा यहाँ पर दिया गया है ट्वेल्थ पास होना चाहिए साइंस स्ट्रीम में। साइंस स्ट्रीम में आप ट्वेल्थ पास हैं तो भी लैब अटेंडेंट के लिए एलिजिबल हैं। तो यहाँ पर दोस्तों संपूर्ण जानकारी आपको दे दी गई है। 31 जुलाई 2023 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, 31 जुलाई 2023 तक, ठीक है। तो इसके अलावा भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप लोग comment करके पूछ सकते हैं। अब इस वीडियो को दोस्तों यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।